हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग kc Sinha class 12 matrices chapter में हम 5.2 पिछले वीडियो में क्लियर कर लिए थे, ठीक है। आज के इस वीडियो में 5.3 को हम स्टार्ट करेंगे। इससे स्टार्ट करने से पहले इसमें जो बेसिक कॉन्सेप्ट 5.3 में जो लगेगा, अर्थात जो बेसिक लगेगा उसको पहले हम बताते हैं और फिर हम एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे। तो देखिए पहले हम transpose ऑफ ए matrix को समझते हैं। transpose ऑफ ए matrix क्या होता है, तो देखिए इसका definition, if A equal to A I J M by N be any matrix then the matrix obtained by interchanging row and column is equal transpose of a matrix A. यानी कि देखिए कोई matrix ए है वह एम बाई एन ऑर्डर का, यानी एम बाई एन ऑर्डर का है, उसके देखिए obtained by interchanging row and column, यानी कि उसके रो और कॉलम को हम इंटरचेंज करेंगे, अर्थात रो को हम कॉलम में और कॉलम को रो में, उसी को हम कहेंगे transpose ऑफ ए matrix, ठीक है। देखिए it is denoted by A to the power T या फिर ए डैश, यानी देखिए इट इज डिनोटेड बाय, यानी कि जो transpose ऑफ ए matrix है उसको हम ये सिंबल या फिर ये सिंबल, ये दोनों सिंबल के तहत उसको दर्शाते हैं, ठीक है। अब देखिए that is A equal to A I J, यहाँ पे देखिए आई जो है वह रो और जे है वह column, A I J M by N order का हम कोई matrix लिए हैं, जब इसका इंटरचेंज करेंगे तो देखिए ए transpose इक्वल टू, तो देखिए ये इंटरचेंज हो जाता है रो कॉलम और कॉलम रो हो जाता है, तो ये देखिए आई जे है तो ये जे आई हो जाएगा और ये देखिए ऑर्डर भी इसका चेंज हो जाएगा, ये एम बाई एन है तो ये एन बाई एम होगा। इसी को हम कहते हैं transpose ऑफ ए matrix. चलिए एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं और ही आसान होगा। तो देखिए ए इक्वल टू हम कोई matrix लिए हैं 1 2 3 4, ये देखिए ये टू बाई टू ऑर्डर का ये स्क्वायर matrix है। जब इसका हम transpose निकालेंगे, जब इसका transpose जब निकालेंगे तो देखिए ये रो कॉलम में आ जाएगा और ये देखिए ये रो कॉलम में आ जाएगा और ये कॉलम रो में चल जाएगा। तो इसी को हम कहते हैं transpose ऑफ ए matrix. ये देखिए ये जरूरी नहीं है कि वह स्क्वायर matrix ही होगा, वह रेक्टेंगुलर भी हो सकता है। For example A equal to हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं A B C D E F. देखिए ये क्या बाय, ये टू बाय थ्री ऑर्डर का है। जब हम ए transpose निकाल लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, देखिए ये रो को हम कॉलम में इंटरचेंज कर देते हैं तो ए बी सी और ये देखिए ये डी ई एफ, तो देखिए ये, ये क्या हो गया, ये देखिए ये टू बाय थ्री ऑर्डर का है तो ये हमारा थ्री बाई टू ऑर्डर का आ गया। देखिए इसको हम ऐसे इंटरचेंज करते हैं। इस पे कुछ बेस्ट इंपोर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं उसको हम देखते हैं कौन कौन सा है।
अब देखिए इसका, इसमें कुछ प्रॉपर्टीज हैं उसको हम देखते हैं। तो देखिए इसका फर्स्ट प्रॉपर्टीज है यानी कि ए transpose का whole transpose equal to A हो जाता है, यानी कि ए transpose का whole transpose equal to A हो जाता है। तो चलिए इसको देखिए एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। ए इक्वल टू हम कोई matrix मान लिए, ले लिए ए बी सी डी, ठीक है। ए इक्वल टू हम कोई matrix two by two order का ले लिए। अब देखिए हम ए transpose निकालते हैं, तो ए transpose निकालेंगे तो देखिए ये रो कॉलम में आ जाएगा ए बी, और ये देखिए ये रो कॉलम में आ जाएगा सी डी। देखिए ए transpose निकाले हम इतना। अब देखिए फिर हम ए transpose का होल transpose निकालते हैं। होल transpose निकालेंगे तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये फिर रो कॉलम में आ जाएगा ए सी, और ये क्या ए सी, और ये क्या हो जाएगा ये बी डी। तो देखिए ये ए बी सी डी, देखिए पुनः ए matrix ये बराबर आ गया। तो ये देखिए ये फर्स्ट प्रॉपर्टीज है, यानी ए transpose का whole transpose equal to A ही होता है, ठीक है। अब देखिए सेकेंड नंबर प्रॉपर्टीज है ए प्लस माइनस बी का होल transpose इक्वल टू होता है A transpose plus minus B transpose. देखिए यहाँ पर प्लस भी और माइनस में भी, ये दोनों में सेम ही कंडीशन होता है। तो चलिए देखिए एक हम एग्जांपल के थ्रू इसको वो समझते हैं। तो देखिए ए इक्वल टू हम ले लिए वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये देखिए ये टू बाई टू ऑर्डर का ले लिए। अब देखिए बी इक्वल टू हम ले लिए थ्री फोर फाइव सिक्स। देखिए ये matrix हम ए इक्वल टू इतना और बी इक्वल टू इतना, दोनों टू बाई टू ऑर्डर को टू बाई टू ऑर्डर का हम लिए हैं। तो अब देखिए हम ए प्लस बी निकालते हैं, तो देखिए ये one two three four plus three four five six, देखिए दोनों का ऑर्डर सेम है तो ये क्या हो जाएगा, ये जुट जाएगा। ये देखिए टू वन, देखिए वन और थ्री फोर, टू और फोर सिक्स, और देखिए थ्री और फाइव एट और फोर और सिक्स टेन। देखिए ये हम A plus B equal to इतना निकाले हैं। जब इसी का हम, इसी का जब हम transpose निकालेंगे तो देखिए ए प्लस बी का transpose जब निकालेंगे तो ये देखिए ये कॉलम रो में चेंज हो जाएगा, तो ये फोर सिक्स, ये एट टेन ये आया है। अब देखिए अब हम ए transpose और बी transpose, तो यहाँ पर पहले हम निकालते हैं ए transpose, तो ए transpose निकालेंगे तो देखिए ए matrix है वन टू थ्री फोर, तो ये क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर, यानी कि ये रो कॉलम में आ गया और कॉलम रो में चल गया, ठीक है। और हम बी transpose निकालते हैं तो बी transpose हमारा क्या है थ्री फोर फाइव सिक्स, तो देखिए ये रो कॉलम में आ जाएगा तो थ्री फोर ये फाइव सिक्स। अब देखिए अब हम A transpose plus B transpose निकालते हैं। तो ए transpose क्या है, वन थ्री टू फोर, ठीक है, और ये थ्री फाइव फोर सिक्स। देखिए इन दोनों ये सभी को हम ऐड करेंगे तो देखिए three one four, three five eight, two और फोर सिक्स, ठीक है, और देखिए फोर और सिक्स तो ये टेन। देखिए यही न matrix आ गया। देखिए ये और ये दोनों मिलाइए तो हम कह सकते हैं that is A plus minus B का whole transpose equal to A transpose plus minus B transpose होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रॉपर्टीज थर्ड नंबर देखते हैं। प्रॉपर्टीज है थर्ड नंबर है के इंटू ए का whole transpose equal to K into A transpose, where where K is, K is scalar, K is scalar. अब देखिए फॉर एग्जाम्पल ए कोई matrix हम लिए वन टू थ्री फोर, देखिए इसका जब transpose निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर, ये हो जाएगा। अब देखिए ये जो ए matrix है इसमें हम किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं, अर्थात थ्री ए जब लेंगे ये क्या हो जाएगा three into one two three four. देखिए इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ये आ जाएगा। अब देखिए थ्री ए का होल transpose, जब इसका हम transpose लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये रो कॉलम में चेंज हो जाएगा तो थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इससे हम थ्री कॉमन लेते हैं तो थ्री ए transpose, इससे जब हम थ्री कॉमन लेंगे तो ये हमारा क्या आएगा, ये आएगा वन थ्री और ये टू और ये क्या आएगा, ये फोर। अब देखिए यहाँ पर थ्री ए का होल transpose इक्वल टू थ्री, ये देखिए ये हम यहाँ से ये देखिए ए transpose इक्वल टू निकाले हैं, देखिए ए transpose, देखिए ये, ये देखिए ये आगे आने, यही देखिए यही कहता है के ए का whole transpose equal to K into A transpose, ठीक है। अब देखिए अगला नेक्स्ट है फोर नंबर में है, ये देखिए ये फोर नंबर में है ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose, इसको हम रिवर्सल रो भी कहते हैं, ठीक है। ये प्रोडक्ट में होता है, ठीक है। देखिए ये जो है ये, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपके बोर्ड के एग्जाम में डायरेक्टली ये ऑब्जेक्टिव में आ जाता है, तो आप लोग इसको अच्छे से देखिएगा। अब देखिए फॉर हम एग्जाम्पल से इसको हम समझाते हैं। ए इक्वल टू हम ले लिए suppose that one two zero three, B equal to हम ले लिए वन टू जीरो फोर, ये हम ले लिए, ठीक है। अब देखिए अब हम पहले ए बी को मल्टीप्लाई करते हैं, तो ए बी को मल्टीप्लाई करेंगे one two zero three into one two zero four. अब देखिए इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका फर्स्ट रो पकड़ेंगे और बारी बारी से कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वन और ये कितना हो जाएगा, ये जीरो, ये इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू और प्लस टू फोर जा एट। अब देखिए ये सेकेंड रो पकड़ेंगे और बारी बारी से कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो प्लस जीरो और ये क्या हो जाएगा, जीरो प्लस ट्वेल्व। तो देखिए ये हमारा आ जाएगा वन टेन जीरो ट्वेल्व। अब देखिए ए इंटू बी, अब देखिए इसका हम transpose निकाल लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसका transpose निकाल लेंगे तो ये रो कॉलम में चेंज हो जाएगा और कॉलम रो में चेंज हो जाएगा। तो देखिए ए बी का होल transpose इक्वल टू हम इतना निकाले हैं। अब देखिए ये B inverse into A inverse है, तो यहाँ पर देखिए हम ए इनवर्स ए यहाँ पे देखिए बी ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose है। अब देखिए हम ए transpose निकालेंगे तो ये भाई साहब क्या हो जाएगा, ये रो कॉलम में, ये देखिए रो है वह कॉलम में चेंज हो जाएगा जीरो थ्री, और ये बी transpose निकाल लेंगे तो ये देखिए ये वन टू जीरो फोर। देखिए ए transpose इतना बी transpose इतना, तो देखिए आप B transpose into A transpose, B transpose into A transpose, B transpose क्या है वन जीरो टू फोर, ठीक है, और ए transpose, ए transpose क्या है वन जीरो टू थ्री। अब देखिए इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, इसका फर्स्ट रो पकड़ेंगे और बारी बारी से कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए वन प्लस जीरो और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा, ये देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हमारा जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो, ठीक है। अब देखिए इसका सेकेंड रो पकड़ेंगे और बारी बारी से कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये देखिए क्या हो जाएगा टू प्लस ये एट, ठीक है, और ये देखिए ये जीरो प्लस क्या हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है, ये जीरो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। तो B transpose into A transpose equal to one zero ten और ये twelve, one zero one zero ten twelve. ये देखिए ये इतना आया है, और ये देखिए ए बी का होल, ए बी का होल transpose इक्वल टू निकाले हैं तो वन जीरो टेन ट्वेल्व। देखिए ये दोनों सेटिस्फाई हो रहा है, यानी कि ए बी का whole transpose equal to B transpose into A transpose होता है। ये आप लोग बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे और ये आप लोग बहुत ही अच्छा तरीका से इनको नोट कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। जय हिंद।